Hello everyone, welcome back to Subject Venture. NAT assessment two का रिजल्ट आउट हो चुका है, जो कि परीक्षा हमारी 2023 में हुई थी। इस परीक्षा के संबंध में रिजल्ट आउट हो चुका है और परीक्षा परिणाम वितरित किए जाने हैं। स्कूलों के माध्यम से प्रधानाचार्य के हेड से ये लॉगिन होना है, तो कैसे होगा आइए वीडियो को देखते हैं। ध्यान से देखिएगा, क्योंकि सभी स्कूलों के लिए ये लॉगिन होना है। आपको NBMC आपके गूगल पे टाइप करना है। जैसे ही आप NBMC type करते हैं आपकी साइट ओपन हो जाती है। इस साइट पर प्रधानाचार्य के मोबाइल रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर से, जो कि prena portal पर दर्ज है, उसी से लॉगिन होगा। इसका पासवर्ड जो प्रधानाचार्य जी के द्वारा प्रेरणा ऐप पर बनाया गया है वही होता है। अगर पासवर्ड आपका नहीं काम कर रहा है तो आप अपना मोबाइल नंबर पासवर्ड के तौर पर यूज़ करके एक बार ट्राई करें, अन्यथा आप विद्या समीक्षा केंद्र से संपर्क करके अपना पासवर्ड ज्ञात कर लें। इसके बाद जब आप पोर्टल पर जाएंगे तो निपुण भारत मिशन की मॉनिटरिंग सेंटर की ये वेबसाइट ओपन होती है। यहाँ पर अगर आप देखें तो ये KPI, head teacher, BO, HM, data report और थर्ड नंबर पे आता है सरल NAT - 1 2023। इसको जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर हमें नेट रिजल्ट मिलता है, जो कि हमें स्कूल के लॉगिन से मिल रहा है। चूँकि हमने स्कूल से ही लॉगिन किया हुआ है इसलिए ये परिणाम बस दो पॉइंट में है। एक से तीन का परिणाम आपका पहले पार्ट पे है और चार से आठ का दूसरे पार्ट पर है। तो एक से तीन के परिणाम को जब हम ओपन करते हैं तो इस तरीके से कुछ हमारी एक्सेल सीट ओपन हो जाती है और इसमें हमें सभी बच्चों का ऊपर ये परफॉर्मेंस इंडिकेटर के तौर पर कुछ कलर्स मिलते हैं। उसके बाद आप देख सकते हैं कि नीचे हमें परीक्षा परिणाम पूरा सीरियल वाइज मिलता है। तो सभी बच्चों के परीक्षा परिणाम हमें नोट करने हैं। जब स्क्रॉल करके हम राइट साइड में आते हैं तो यहाँ पर व्यू रिजल्ट पे क्लिक करके हम एक एक बच्चे का परीक्षा परिणाम देख सकते हैं। अब इतना समय न होने के कारण हम यहाँ पर एक बच्चे का देख तो लेंगे, लेकिन मैं आपको एक्सेल सीट से कैसे सारे बच्चों का एक साथ डाउनलोड करेंगे उस विषय पर बताऊंगा। यहाँ पर देखिए, एक बच्चे का मैंने परीक्षा परिणाम यहाँ पर डाउनलोड किया है। ये परीक्षा परिणाम जो रिपोर्ट कार्ड है वो कुछ इस तरीके से दिखेगा, जिसमें अभिभावकों से अपील करने के लिए ये चार पॉइंट दिखाए गए हैं। इसके बाद नीचे की ओर हिंदी में बच्चे का प्रतिफल क्या होना चाहिए उसको बताया गया है, जो कि आप नीचे देखें यहाँ पर बच-, अभिभावकों से अपील है। और उसके बाद नीचे आकर के बच्चों के विषयवार सीखने के प्रतिफल हिंदी में दो से तीन वर्ण और अक्षरों के सिखाए गए शब्द को पढ़ लेते हैं, आयु उपयुक्त ज्ञान के चार पांच शब्द बना लेते हैं, गणित में एक से बीस तक गिनती करना, यानी बच्चों के सीखने के प्रतिफल की चर्चा यहाँ पर परीक्षा परिणाम के साथ की गई है। उसके बाद जब ऊपर जाएंगे तो यहाँ पर बच्चे की प्रगति पत्र पूरी तरीके से दी गई है कि किस तरीके से बच्चे ने आपका परीक्षा परिणाम प्राप्त किया हुआ है। उस परीक्षा परिणाम के आधार पर आप विभाग के द्वारा भेजे जा रहे रिपोर्ट कार्ड पर बच्चे की व्यक्तिगत जानकारी को अंकित करके और ये ग्रेड आप अंकित करके बच्चे को परीक्षा पर ये प्रगति पत्र या आप रिपोर्ट कार्ड वितरित करेंगे। अब बच्चों के रिपोर्ट को एक साथ डाउनलोड करने के लिए यहाँ पर स्क्रॉल में जाकर के नंबर्स बढ़ा देने हैं। यहाँ पे आप ऑल कर देंगे तो सारे बच्चों के रिजल्ट आपके एक साथ आ जाएंगे। ये आप देख सकते हैं विद्यालय के पूरे बच्चों के रिजल्ट मेरे इस समय मेरे सामने हैं। अब इसको हम अपने पास प्रिंट का और एक्सेल में एक्सपोर्ट करने के लिए यहाँ पर क्लिक करेंगे और अगर इसे हम प्रिंट करना चाहते हैं तो प्रिंट पर क्लिक करके सेव एज पीडीएफ करके हम अपने मोबाइल पे भी इस डेटा को सेव कर सकते हैं। आप यहाँ पर देखेंगे कि मैंने एक्सेल सीट को डाउनलोड कर लिया है। यहाँ पर अब आप अपने सॉफ्टवेयर से जब इसे रीड करेंगे तो सारे बच्चों के रिपोर्ट कार्ड आपके पास एक्सेल सीट के फॉर्म में आ जाएंगे और यहाँ पर ग्रेड वगैरह सारे बच्चों की दर्ज होगी। इससे आप अपने सारे स्कूल के सारे बच्चों के परीक्षा परिणाम एक साथ देख सकते हैं। NAT-1 का रिजल्ट आपकी आंखों के सामने होगा। अब इस रिजल्ट को अगर आपको सेव करना है तो यहाँ पर से व्यू रिजल्ट नहीं मिल पाएगा, क्योंकि ये डाउनलोडेड कॉपी है। आपको पीछे जाना होगा और पीछे जाकर के आप जहाँ पर के प्रिंट का ऑप्शन दिया गया है, प्रिंट के ऑप्शन से आप वापस जा कर के प्रिंट करने के लिए जब आप क्लिक करेंगे तो आपका रिजल्ट दोबारा से प्रिंट हो जाएगा और इसको आप अपने पास अपने मोबाइल पर सेव कर सकते हैं। यहाँ पर आप 100 का मार्क्स एक बार फिर से देख लें, ऑल कर देंगे। इसको ऑल करने के बाद आप एक्सेल सीट पर इसको फिर से फॉरवर्ड कर लेंगे। दोनों की दोनों डेटा आपके सामने डाउनलोड हो जाएंगी। मैंने यहाँ पर दोनों डेटा डाउनलोड कर ली। ये देखिए हमारे पास एक्सेल सीट पूरी तरीके से आ चुकी है। प्रिंट प्रीव्यू में सेव एज पीडीएफ कर देंगे तो आपका ये रिजल्ट आपके मोबाइल पर सॉफ्ट कॉपी के तौर पर स्टोर हो जाएगा और इसे आप भविष्य में अपनी सुविधा अनुसार प्रयोग कर पाएंगे। तो इस तरीके से अपने विद्यालय के रिजल्ट को NBMC की साइट पर जा करके आप परीक्षा परिणाम देख लें और विभाग के द्वारा भेजी गई रिपोर्ट कार्ड पर इसकी जानकारी अंकित करके बच्चों को ये रिपोर्ट कार्ड आप अपने स्तर से वितरित करके इसकी जानकारी अभिभावकों को उपलब्ध कराएं। अब यहाँ पर आप अपने विद्यालय का डेटा ऑफलाइन सेव कर सकते हैं और ऑफलाइन सेव करने के बाद ये रिजल्ट आपके पास संग्रहित हो जाएगा। विद्यालय के हेड्स के मोबाइल नंबर से ये डेटा आपका प्राप्त होगा। आपको विद्या समीक्षा केंद्र से password अगर आप भूल गए हैं तो उसे लॉगिन आईडी में आपने क्या password डाला है इस बात को विद्या समीक्षा केंद्र से प्राप्त कर लें। विद्या समीक्षा केंद्र में थोड़ा सब्र रखिएगा, क्योंकि ये बहुत सारे अध्यापक वहां पर कॉल कर रहे होते हैं, इसलिए नंबर आपका एक या दो बार में नहीं भी मिलता है तो आप प्रयास करते रहिएगा, आपको आपका password मिल जाएगा। धन्यवाद।